Hello students, welcome to our new video. आज हम देखेंगे कि नेटवर्क के डिवाइसेस के बारे में। पिछली बार हम हब के बारे में देखा था जो नेटवर्क डिवाइसेस में पहला नंबर पर आता है। आज हम एक उस उसका एक सक्सेसर जो कि है स्विच, उसके बारे में देखेंगे। स्विच स्विच ऐसा एक नेटवर्क डिवाइस है जिस जो कि हब नहीं कर सकता, वो स्विच कर सकता है, क्योंकि स्विच हब से थोड़ा ज़्यादा इंटेलिजेंट कहा जाता है। इससे नेटवर्क डिवाइसेस के बीच में डाटा ट्रांसफ़र थोड़ा अच्छे से होता है। तो चलिए पढ़ते हैं। A switch is a device in a computer network that connects other devices together. मतलब अदर कंप्यूटर नेटवर्क में जो डिवाइसेस होता है उनको कनेक्ट करने के लिए हम स्विच इस्तेमाल कर सकते हैं, करते हैं, ठीक है। Multiple data cables are plugged into a switch. Multiple data cables are plugged into a switch to enable communication between different network devices. मतलब जो डिफरेंट नेटवर्क डिवाइसेस है उनके उनके बीच में कनेक्शन, एक सिक्योर कनेक्शन कर, मतलब सिक्योर कनेक्शन करने के लिए हम स्विच यूज करते हैं। इस, इसके लिए तो बहुत बहुत तार भी लगेगा ना, जितना डिवाइस होगा उन उतना ही तार लग, उतना ही तार लगेगा, ठीक है। A hub just does the work of data forwarding. हम पिछले बार, बार पढ़े थे हब डाटा सिर्फ फॉरवर्ड करता है, बट स्विच ऐसा नहीं करता। स्विच पहले डाटा को देखता है, जानता है, परखता है और फिर फॉरवर्ड करता है। किस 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 डिवाइस से किस डिवाइस तक डाटा जाएगा उसको जानता है और फ, फ, फिर डाटा फॉरवर्ड करता है, ठीक है। फिल्टर इसलिए तो बोला गया है switch does work filter and forwarding, ठीक है। ये याद रखना, filter and forwarding switch. When a data packet is received at one of the interface of the switch, it filters the packet and sends only to interface of intended receiver. Intended receiver. For this, a switch maintain CAM table. When a data packet received one of the interface, मतलब ये मान लो ये एक डिवाइस है और ये एक डिवाइस है, ये एक डिवाइस है। इधर से स्विच को एक डाटा पैकेट रिसीव हो रहा है, इधर इधर से डाटा पैकेट इधर रिसीव हो रहा है। स्विच देखता है और ये डाटा को इधर पहुंचाना है या इधर पहुंचाना है, ये स्विच डिसाइड करता है और फिर डाटा पैकेट को सेंड करता है, ठीक है। इसीलिए तो इंटेलिजेंट माना गया है स्विच को हब से ज़्यादा। इधर एक आता है कैम टेबल, मतलब क्या है, कैम का मतलब है कंटेंट एड्रेसेबल मेमोरी, ठीक है। ये जो डाटा आएगा इधर से, इन इनका एक एड्रेस होगा ना, ये एड्रेस को ये कैम टेबल बोला जाता है, मतलब कैम टेबल मेंटेन करके रखता है। इधर से एड्रेस लेगा और कहाँ तक पहुँचाएगा उनका एड्रेस मेंटेन करने करके रखने के लिए कैम टेबल स्विच से इन इंक्लूड किया गया है, ठीक है। आप इनका स्क्रीनशॉट ले लीजिए।
एग्ज़ाम में +2 लेवल या कंप्यूटर साइंस में जहाँ भी स्विच का मतलब शॉर्ट नोट पड़ेगा ये लिखना अच्छे से मार्क आ जाएगा, क्योंकि एक शॉर्ट नोट के तरह ही है। ये 2 मार्क और 3 मार्क में भी आ जाएगा। इम्पोर्टेंट है बहुत ज़्यादा, संभाल कर लिखिएगा। एग्ज़ाम में पढ़ के जाइएगा, कोई दिक्कत नहीं आएगा। समझ लिया? ऐसे ही और भी शॉर्ट नोट जानने के लिए हमारे साथ जुड़े रहिए। आगे ऐसे ही और वीडियोज़ आते रहेंगे। और अगर कुछ डाउट हो तो कमेंट में आप लिख सकते हो। Thank you.